वागि सब्सक्रीय डर्centered की और से खुड़र इ्मिर चलिए आज आपको सवाल का Schools had trnaes 33 तिसमा है आपके question का तो सबस्कूर्स एक से बनाते हैं सबस्द्र इस कहा ता कि आम लगादे सवाल को उसके फिर बनाएंगे गफालने मांचा इस पर रह 2 मुल से 40 परतिसत अधिक अग्षे करता है इस पर 15 परतिस अका बट्टा देता है तो एक अधिक करता है दियान देंगे कि सवाल काता है एक वैपे पर एक सिक इसpeople इसे जाने सा 니 अधिक इस पर कितना प्रतिसत का लाब होगा इसको बतारा है कुछ नहीं कराराणा है बहुत आसान चलिया चालीस परसंन्स जादा तो चालीस परसंन्स जादा यह प्लस क है और 15 पर्तिसत है बट्ट मेंज ग्स कने में बार कुछ नहीं करना। सोल्यषन करेंगे जीरू, या जीरू कट घूया है इसको कटेंगे दू बर में इसको कटेंगे पाच बर यह कटेगा 3 बरन, यह 40 हो जाएगा मानस, हाँ मानस मानस यह जूट जाएगा तो 15 च्छो ऐकीस हो जाएगा तो 40-21 एकीस कितना होगा, यह प्लस में आया, इसलिए आप बोलेंगे 29 पर्थिसत का लाव होगा, यह आंसर होगा, यह रहा जाएगा, कुंछ नहीं करना देखान देकर चालीश पार्थ सवाल को range कर्या शालीश ऑस निकाल सकत होो आगे यह आगलोGO 1 हाल करना है ध्यान देंगे वेंगे सबल आगे कहता है सव hedge दो नमर कहता है क्या है ध्यान देंगे है कि है दो नमर सवाल आपके सकेन पर हम लगा देते ग्यान देजिएगा ता एक घरी पर्तिसक का बट्टा देगा तो तीस उर्पिया कम लाव होगा तो तो आपको पूछा जारा है तो बताइए कि घरी का अंकित मुल क्या अंकित मुल सो कलम कदाम निकलता है सो पर आप निकालेंगे तो पंदरा गुणा सो करेंगे यह अपको रिचल्ट हो जाएगा अग्ले सवाल को देखें इस सबस्क्राइब को समझें तीन को समझें तीन काहता कि तीन नमर सवाल बोला जाए रवा को सवाल मर्थिरी काता है आपके स्किन पर लग एक बस्तु के अंकित मुल पर 15% का बट्टा देता है फिर भी 20% कलाव होता है तो अंकित मुल कराइम मुल से यदि अंकित मुल क्या होगा यदि बस्तु का कराइम मुल एकसुत तेरपन लुकिया है जहां दिए सवाल बोला जा रहा है कि एक बस्तु के अंकित मुले से 15 परतिसत का बट्टा दिया हैं 15% का बट्टा दिया तब 15% बट्टा को हम लिख सकते मायनेस में बट्टा मतलब छूट हो गया अब उसके बाद कहता है 15% बट्टा देने के बाद पंदर परतिसत बट्टा देने के बाद फिर भी कितना हो गया 20 परतिसत का लाव हो गया 20 परतिसत का ये लाव हो गया अब उसके बाद बोलता है घारी का अंकित मुल एकसो तीरपन रुपिया है घारी का मुल अंकित मुल एकसो तीरपन रुपिया है तो बस्तु का करे मुल क् कुछ ने करणा ध्यान दिया आप ध्यान देंगे कि अंकित मुल पर छूट होता है करे मुल पर लाभिया हानी होता है यह दो में से क्जी होगा तो आपको एक सो तिरपन रुपिया यह करे मुल दिया है तो करे मुल के साथ ऊपर जो होगा उसको लिखेगा फिर जो लास्ट में होगा उसको लिखेना है उसको पगरेगा उपकर होगा जो ऊपर लिखेगह जो नीचे लिए करेमुल के साथ लाव यहानी होगा 20 परसंट लाव को एक सुबिस बट्टा पंदरा परदे साथ बट्टा पंदरा परसंट बट्टा को परदा सब्सक्राइब बस यह सोलुशन करना आपको सोलुशन कर लेंगे आपका अंसर हो जाएगा 2017 से 5 से काड़ेंगे 24 वर में कट गया 9 गुणा 24 यह रिजल्ट वलागी 24 उल अगया फिर इसको घ्यान दियान दिए तो आपको करन नंगे किसला लाव यहानी होता है कर मुल पर लाव यह अहनी होता है तो कर मुलेileIimana तो यह बट्टा जाता उपर और जो बसता उसको नीचे लिए बस इतना ही काम करना और कुछ नहीं करना है कि 20 परतिसात का छूट दे दिया फिर भी 25 परतिसात का लाव होगा यह बोला यदि किसी बस्तु का यदि किसी बस्तु का करेमुल 432 पर लाव होगा तो लाव को लिग देते हैं पर इस और जो बच्ची आप 20 परसंट चूट बस इसी का सोलीशन करना इसी का सुलीशन करेंगा आपका अंसर करके आप बताएंगे कॉमेंट बॉक्स में आंसर कि आता है यह उत्तर हो जाए बस इतना ही काम करना है और कुछ नहीं करना चले सवाल को अगे बढ़ाई है 24 उर्पिया क्यों हुआ 20% का छोड़ दिया तो 20% को आसी काते हैं याद रखनाएं कि जिसका भिल्लू है उससे भाग देना जिसको पता करना उससे गुना तो 20% छोड़ देने के बाद इसका मुल्य 24 बिस परसंट चोड़ चोड़ तब कहता है तब कहता है यहां पर 30% का छ बस इतना ही काम करना हल करेंगे आपका अंसर हो जाएक उत्तर हो जाएगा यह सवल को सब्सक्राइब काता है कि एकомदु एक बस एक दुकंदार अपने कि बस्क्राइब इतना मुल अनकित कट शोड देने पर लाद के इस पर लाव भगो तो कर्वित अनकित मुल कितना जादा हो गग तो पंदराफ परति सक्ठ फ्रस चोड़ कंदा फो पर लाव कु игр तब कहता है कि यहां पर करें मुल से अंकित मुल कितना ज़ादा होगा कुछ नहीं कर ना तो पंदरा परतिसाथ छोट को आप लिखेंगे माइनस में तो माइनस ना तो प्रतिसक्त लाब को उनीस सम्हें कि देती हैं फिर आपको कारणा क्या है या नहीं तो ऐसे नहीं बनाना चाहते तो एक लाइन में बना लिए इसको पांदरा परिजसन स्वोट को हम गोलते एडिफाईग कि 50 अश्को सब्कारियर यह या कि जदा कि इसको हल करेंगे 140 140 आएगा तो 140 का मतलब हो जाएगा यह 40 परसंट जादा है और कुछ करणा नहीं है तो यही आपको उत्तर हो जाएगा यही आंसर हो जाएगा या दूसरे तरीका सब बना सकते हैं कि इसे 15% छूट देने के वाद 15% को 50 कि एक सोब्सक्राइब करेंवल होता है 100 पर निकाल देंगे आपको पता चल जाएगा कि एक सोब्सक्राइब निकाल निकालें 119 बड़ा 50 गुना सो इसको 17 काटेंगे 175 यह 177 वार में कट जाएगा यह बीस वार होंगे 140 आया 140 का मतलेव होल गया 40 जादा होगिया थो 40 पर जादा होगिया वसे इतना ही काम कारणा उत्तर होजाएगा अंसर होगा सब्सक्राइब चले अगले स्वाल क्यों आते हैं अग्ला सवाल आपको देते हैं अग्ला स्वाल देखे किस प्रकार से सवालम्र साथ कया देहान दिये सवालम्र साथ उदका रहा है एक दुखंदार परतेक बस्तु के मुल्ले में 20% की बिर्धी कर देता है वह कितना परसंद का लाब कमा लेता है और 20% का लाब कमा लेता है मैं वह प्लस में चला जाते थे घुन आपके और स्वाल वताहिते हैं 10 मैशिब 21 में 25 works-2 प्लस माइस दस का बीस परसड़ार बटस बस इसको हल करेंगे जीरो जीरो करतम गया यह ako कितना होगा 10 अब यहां पर माइसर हो इसको थो सकते हैं इसका गड़ाह बना है और 10ber का लाब एक्सट माध लाफ को समझ्वा थो करेंगे 108 गारी के अंकित मुल पर 10% छोट के बाद घारी का मुल 1080 रुपिया हो जाए तो छोट ना दिया जाए यह सवाल अधूरा है यह पूरा नहीं ले पाए हैं तो अगला सवाल देखते हैं अगला सवाल क्या है अगला सवाल नो पड़ाईए पर ना हम में इस को tas नुमार सवाल को देखें यह स्वाल आठज नमर्स में बनादेंगे नौन किल्ग का थे अक ट्रोण्जिस्टर के अंकित procedure कम कर देएं कर देनी के वाद भी कण्दर को फंदर पर संबर्शन का लाव होता है यादि बस्तु का करेमुल 320 रुप्या करेमुल मतलब 320 रुप्या हम आप समान खड़ी दे 15 परसंट लाब हो गया मतलब 115 हो तो बेच दिये 368 में इसको हल करेंगे 368 368 में यह बेच है यह विक्रेमुल हो आपका करेमुल था कितना 320 करेमुल था 320 वेच दिये आप 368 में और 32 रुप्या कम कर दिये इसका मतलब छापय है कितना 31 रुप्या इसमें जोड देंगे यह 400 हो गया ख़ता मुल मतलब अंकित मुल अंकित मुल हो गया 400 तब कहता है तब कहता यहां पर कि अंकित मुल पर इसे बेचने से कितना परसंट का लाब होगा, मतलब 400 रुपिया में बेचे तो कितना परसंट का लाब होगा, खरीदे हैं 320 में और बेचेंगे 400 में था, 80 रुपिया का लाब हो जाएगा, तो लाब परतिसत वराबर आप बनाएंगे, लाब गुना 100, बटा, करेमूल, करेमू होना मतलब क्या 15 फायदा हो गया कोई बस्तू को 320 रुप्या में खरी तो पंदा परसंट का लाब हो गया 360 में बेचे 32 रुप्या छोड़ दिये हैं तो उस पर प्रिंट कितना किया 400 आप बोलता है कोई छूट नहीं देंगे तो छूट नहीं देंगे मतलब 400 रुप्या में बेचेंगे और खाईदियां 320 रुप्या में 80 रुप्या के तो फायदा हो गया तो लाब गुना एक सो बटक करे मूल 25% करलाब होगे संज्मा घ्या पसियत्तर होगा यह आंसर चले अगले सवाल के और आएगे सवाल आगेबाद कर ओं कि एक सवाल था आपका इसको बना लेता है उसको लास्ट में आठ नमर के सवाल बनाएगे यह सवाल बस एक सवाल समझाना है आपका काम हो जाएगा बहुत दीजिया एक सवाल को समझिया है कि सवाल यहां पर कहता है कि सवाल यहां कॉस्टन लिख लेते हैं कि किसी सांक्यतिक भास हमों के ए कि ओके ए इसका मतलब है F I N E C L O T H उसके बाद बोलता है M E M E T A L I S A इसका मतलब C L E A R Water W A T E R उसका है D O N A इसका मतलब है F I N E Fine C L E A R Clear Water W E A T H E R वेदर तो आपको बताना वेदर W E A T H E R वेदर के लिए कौन से संध्या परिए यह सवाल तो आपको कुछ नहीं करना सिर्फ ध्यान देना है एक जगा जो मौजूद होगा By the वेदर यहां पर उसका अंसर इसी तीनों में से वही होगा जो कहीं नहीं होगा एक जगहा जो होगा उसका आंसर वही होगा इस करख बला का उनसर यह उसे यह नहीं होगा इसलिए आपका आंसर D.O.N.S. यो गया कि एक जगह जो रहेगा उसका आंसर वही होगा जो कहीं नहीं होगा और दो जगा रहेगा तो दोनों में देखना कि गूमन पार्ट इस्वेगा वही उत्तर हो जएगा वही रिजल्ट हो जाएगा यह सवाल तो आप बना सकते आगे आगे बना के आप बटाएंगे अगला का आंसर क्या होता है हल करके बताईएगा सिर्फ ध्यान रखना एक जगह होगा तो उसका अंसर वही होगा जो कहीं नहीं होगा दो जगह होगा जो होगा common वही result हो जाएगा वही answer हो जाएगा को जिकते हैं eight nomer सवाल को देख लेते हम उसको बना देते हैं आपके सब्सक्राइबर स्भावल नहीं ही आप आये तो उसको भाम बना दैतें ध्यां具 आठ्वरुृृृ। सब्सक्राइबर सवाल क्या कहता है द्यां दिए र्धुरुृ। कि आ अथर नमर सवाल यहांपर कहता हें कि एक किसी घारी के अंकित मूल पर दस परदिसातो चुट देने के बाद घारी का आनकित मूल सो पर होता है तो खेस्ट fuzzy रुपया तो पर होता है तो अंकित मुले 1ото हो जाएगा यह अंकित मुले 2årt 2 100 मतलब च्हपा हुआ मुले 1 वाराइस वह उसके बाद कहता है उसके बाद कहता है दुकंदार यह जोट ना दे तो दुकंदार को 20 Toadurdade को भी परति सत्क लाव पहता है मतलब उम्मीद करते हैं कि सब्सक्राइब आ गया होगा नेक्स्ट वीडियो के साथ आ गया आते हैं तब तक लिए ट्रिक सेंटर के और से जह हैं